झारखंड की जनजाति एक जनजाति जिसका नाम है बैगा। ध्यान रखना, ये बैगा जनजाति झारखंड के बहुत कम पाई जाने वाली जनजातियों में से एक जनजाति है, अर्थात यह एक अल्पसंख्यक जनजाति है और इसका उतना अधिक डेवलपमेंट नहीं हुआ है। ये विकास की मुख्य धारा में लाना थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि ये प्रकृति की गोद में जंगल में रहने वाली जनजाति है, इसलिए पर एक तरह से कह सकते हो कि ये एक उपेक्षित जनजाति के रूप में जानी जाती है। तो दक्षिणी छोटा नागपुर से लेकर के गढ़वा, रांची, लातेहार, इन तमाम भूभागों पर ये फैली हुई जनजाति है और ये मुख्यतः जाना जाता है वैद्य के काम के लिए, मतलब जड़ी बूटी इस सब के लिए बैगा जाना जाता है। तो पहला चीज आ गया कि झारखंड की अल्पसंख्यक जनजाति में से एक जनजाति है, ये उपेक्षित जनजाति है, अल्पसंख्यक है, ये उपेक्षित है। रांची, पलामू, गढ़वा इस सब जिले में पाई जाने वाली जनजाति है। इन लोगों का मुख्य नृत्य जो है वो है कर्मा नृत्य। कौन नृत्य? कर्मा। कर्मा हम अमूमन झारखंड की तमाम जनजाति और सदानों के बीच में प्रचलित एक त्यौहार है और मूलतः कर्मा जो है ये जनजातियों का त्यौहार है, लेकिन सांस्कृतिक प्रभाव या सांस्कृतिक विनिमय का देन है कि कर्मा आज के डेट में सदान अर्थात गैर जनजातियों के बीच भी एक लोकप्रिय त्यौहार के रूप में मनाया जाता है, जो भाई बहन, जो रक्षाबंधन की तरह भाई बहन के बीच प्रेम संबंध को लेकर के लंबी आयु की कामना के लिए नया साल आरंभ होता है तो इन लोगों का पहला पर्व होता है चरेता। पहला पर्व माना जाता है कौन? चरेता, जिसमें बच्चों को खाना खिलाया जाता है। तो अब तक बैगा जनजाति पर आया कि झारखंड की ये अल्पसंख्यक जनजाति है, एक उपेक्षित जनजाति है, रांची, पलामू, गढ़वा के भूभाग पर पाई जाने वाली जनजाति है, मुख्य नृत्य के रूप में कर्मा है, वर्ष का पहला त्यौहार माना जा मनाया जाता है वो चरेता है। नौ साल पर रसनावा नामक पर्व का आयोजन होता है। ध्यान रखना, नौ साल हो जाने पर, नौ वर्षों पर एक आता है रसनावा। साल का पहला त्यौहार होता है चरेता, चरेता में बच्चों को खाना खिलाना, नौ वर्ष पर रसनावा, ठीक है, ये पर्व का आयोजन होता है। बैगा जनजाति के शुरू में बोले कि मेन काम है वैद्य कार्य, जड़ी बूटी से रिलेटेड। दूसरा आ जाता है तंत्र मंत्र। तो बट नेचुरल है जो वैद्य है, जो जड़ी बूटी का काम जानता है, जो जड़ी बूटी का काम जानता है, स्वाभाविक है कि उसको पौधों के बारे में अच्छी खासी जानकारी होगी, तो ये पेड़ पौधे के अच्छे जानकार माने जाते हैं। इन लोगों का सबसे बड़ा देवता है बड़ा देव। इसका निवास स्थली माना जाता है साल वृक्ष।
कौन वृक्ष? साल वृक्ष। बाघ को ये लोग पवित्र पशु मानता है। तो बैगा जनजाति <clears throat> के बारे में क्या क्या बातें आ गई कि बैगा झारखंड की एक अल्पसंख्यक जनजाति है। बैगा झारखंड की एक अल्पसंख्यक जनजाति के रूप में जानी जाती है, जिसका मूल काम है क्या? तो मूल काम है तुम्हारा ये क्या बोलते हो इसको, वैद्य के काम को करना, जड़ी बूटी के अच्छी जानकार जनजाति के रूप में है। साल का पहला पर्व होता है इन लोगों का चरेता। नौ साल के बाद आता है रसनावा। दिमाग में रखने का आसान तरीका, नावा मतलब दिमाग में रखना नौ साल, ठीक है। इन लोगों का सबसे बड़ा त्योहार है बड़ा देव। बाघ को ये लोग अपना पवित्र पशु मानता है। ये आता है, तुम यहीं बैठ के काम करो या पढ़ेगा? पढ़ोगे तो बैठ के पढ़ो, वहां क्या बिगड़ेगा अभी। तो <clears throat> इन लोगों का संगठन में आता है, मुखिया को कहा जाता है मुकद्दम। क्या कहलाता है? मुकद्दम, ठीक है। ग्राम संगठन का मुखिया मुकद्दम कहलाता है। मुकद्दम ध्यान रखना, मुखिया का सहायक कहलाता है सयाना और सीखें। सयाना और सीखें ये दो पद होता है। तो मूलतः इस जनजाति के एडमिनिस्ट्रेशन अन्य जनजाति जैसे संथाल देखा, मुंडा देखा, उस तरह से बहुत कुछ खास है नहीं। मुकद्दम ध्यान रखोगे, मुकद्दम मुखिया को कहा गया। दूसरा मुखिया का इसका सहायक को कहे सयाना और सीखे, ठीक है। संदेशवाहक भी होता है जिसको कहा जाता है चारीदार। सहायक को, संदेशवाहक को क्या बोले? चारीदार। जो तमाम मैसेज को एक जगह से या जो भी निर्णय लिया गया गांव देहात में, जैसे होता है कि गांव गांव घूम घूम के लोग बोलता है, तो वही काम लोग करता है। तो इस वीडियो में इतना ही। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब निश्चित कर दें। जय हिंद, जय भारत।